हाई गाई दिस राजीव एंड वेलकम बैक टू दनादर वीडियो एंड आज की इस वीडियो में हम रेडॉक्स टाइटरिशन के बारे में जानेंगे और यह एक्जम में अक्सर डिप्लोमा के एक्जम में अक्सर फाइम मक्स यह फिर टू मक्स के लिए पूछे जाने वाले बहुत ही important सवाल हैं तो चलिए दोस्तो आज की इस वीडियो में शुरू करते हूं उससे पहले अगर आप हमारे चैनल हमाहिए तो प्रिंवर को क्रिया हम को सब्सक्राइब करें ब्हल आईकन को प्रेंगे तो चलिए आज की इस वीडियो हम शुरू करते है तो हम देखते ह डॉत यह सब लेगों के अधर टार्यूंट के विच एक्डशन के तो सीयों में कॉर्ज़कन के तो याशन crime अहलबacji करफ़न sä depress equipped सब्रियाक्षर घ्याक्षिण मतलब कि mark tourism में अनलाइड त्यूंस के बीच एलेक्ट्रों का ट्रांसफर होता है जिसे हम रेडॉक्स रियक्शन कहेते हैं एक दोनों के भी जब ट्रांसफर आप एलक्रोंस होता है निया एलक्रोंस की ट्रांसफर होना तो उसे हम रेडॉक्स ट्रेशन कहेते हैं जब यह सभी फेनोमेना एक ट्रेशन में होता है तो जिस oxidation-reduction-titration तो redox-titration को oxidation-reduction-titration भी कहा जाता है In this types of titration, the chemical reaction takes place with a transfer of electrons in the reacting ions of aqueous solution of titration जब एक titration में एक titrant एक analyte used होता है और वो एक aqueous solution होता है तो जब इन दोनों के बीच electrons का transfer होता है तो इस phenomenon को हम redox-titration ए फिर oxidation-reduction-titration भी कहे थे और इस oxidation-reduction-titration mainly thin-titration में होता है यानि oxidation-reduction-titration mainly thin-titration को oxidation-reduction-titration कहा जाते है आई उसे भी देख लेते हैं तो जिसमें परमागनेट-titration, dichromate-titration, ideometric-titration तो यह जो तीन-titration है यह especially based on oxidation-reduction-titration है तो हमरे next videos में हम इन अलग-अलग जो भी titration है परमागनेट-titration, dichromate-titration और ideometric-titration इसको और भी detail तरीके से देखने वाले है तो दोस्तो वीडियो पसंद आये तो लाइक करें चैनल परनाये तो दोस्तो प्लीच आनको सब्सक्राइब करें लोटेंगे एक नए वीडियो के साथ थैक्स वर वाचिं